Guys welcome back to another video of Koshin 4u. I hope guys आप सभी बहुत अच्छे होंगे। दोस्तों आज हम बात करने जा रहे हैं pi network के बारे में। एंड गाइस pi network को लेके बहुत सारे लिटरली बहुत सारे इंपॉर्टेंट गुड न्यूज़ और आप सभी के लिए बहुत सारे इंपॉर्टेंट अपडेट्स आ चुके हैं जो आज हम इस वाली वीडियो के अंदर डिस्कस करने जा रहे हैं। दोस्तों pi network की जो केवाईसी है अभी के टाइम में सबसे बड़ी प्रॉब्लम बनी हुई है, उस चीज़ को लेकर स्पेसिफिक अपडेट आ चुका है और इस चीज़ को लेकर दो तीन अपडेट्स हैं। और उसके साथ साथ गाइस अभी बहुत ज़्यादा कन्फ्यूजन है pi network के प्राइस को लेके और इसके मेननेट लॉन्चिंग को लेके, दोनों चीज़ों को कंफर्म करेंगे आज की इस वाली वीडियो के अंदर। और उसके साथ साथ गाइस एक छोटी सी बैड न्यूज़ है जिसके अंदर एज अ पाई चैन मॉल के अंदर जो विड्रॉल है उसको रोक दिया गया है। वो क्यों रोका गया है उसके बारे में आपको पता लगेगा। और भी बहुत सारे इंपॉर्टेंट अपडेट्स है एनएफटीज को लेके, ब्लॉकचेन्स को लेके, मेटावर्स को लेके, और भी बहुत सी चीज़ें हैं जो हाईलाइट्स के अंदर कवर नहीं की जा सकती, जो आप सभी को वीडियो के बीच में या एंडिंग में देखने को मिलेगा, जो आप सभी के लिए सरप्राइज होगा। तो दोस्तों आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। एक छोटी सी मेरी रिक्वेस्ट है, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑल पे ज़रूर प्रेस कर लें। तो अब हम चलते हैं अपने फर्स्ट इंपॉर्टेंट अपडेट की तरफ, जो मोस्ट इंपॉर्टेंट अपडेट है क्योंकि ये केवाईसी को लेके है और आप सभी के जो बहुत ज़्यादा क्वेश्चंस इसी चीज़ को लेके बने रहते हैं। यहाँ पे pi network ने बताया है ये डिसेंट्रलाइज स्केलेबल केवाईसी सोल्यूशन पे काम कर रहा है जो कि ऑटोमेशन पे होने वाला है। और इसके अंदर इन्होंने जो सोर्सेज यूज़ किए हैं उसको ह्यूमन वेरिफिकेशन कहते हैं, जिसके अंदर बहुत सारे एफिशिएंसी और रिस्पॉन्सिव सोल्यूशन देखने को मिलेगा। कहने का मतलब ये है कि आप सभी की जो केवाईसी है बहुत फास्ट होगी और बहुत जल्दी होगी और वो भी बहुत कम टाइम के अंदर। और इस चीज़ को देखते हुए बहुत सारे लोगों की केवाईसी बहुत फास्ट हो रही है, बट बहुत सारे ऐसे भी पायनियर्स हैं जिनकी केवाईसी स्लो हो रही है। तो हम ऐसा नहीं बोल सकते कि अभी सबकी प्रॉपर हो रही है, बट जो ये ऑटोमेशन है, आई I mean जो एआई टेक्नोलॉजी यूज़ करने वाले हैं, इसको ये प्रॉपरली लॉन्च करने वाले हैं सिक्सटीन सेवनटीन एज अ फेब्रवरी के आसपास। उसके बाद हर दिन दस बारह लाख के आसपास केवाईसी वेरिफिकेशंस होगी, वो भी सभी पायनियर्स की। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट आप सभी के लिए चीज़ है। और उसके बाद आपको देखने को मिलेगा थर्ड फेज जो कि मेननेट लॉन्च होने वाला है। अब हम चलते हैं नेक्स्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट अपडेट की तरफ जो कि हैक्टन को लेके है। और ये पूरा महीना जो है एनक्लोज्ड मेननेट को लेके चल रहा है, मतलब कि जो हैक्टन है। और यहाँ पे बताया जा रहा है कि जो फेब्रवरी मंथ है इसके अंदर पंद्रह हज़ार से ज़्यादा जो पीपल्स हैं वो इस चीज़ को सुन रहे हैं और समझ रहे हैं। मतलब कि जो पंद्रह हज़ार से बीस हज़ार के आसपास लोग जो ट्विटर हैक्टन होता है हर सैटरडे को उसको ज्वाइन कर रहे हैं, ठीक है। अब हम चलते हैं नेक्स्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट अपडेट की तरफ। जैसा कि मैंने यहाँ पे आप सभी को बताया कि बहुत सारी कंट्रीज़ के अंदर इनके कॉन्फ्रेंस हो रहे हैं जहाँ पे हर एक चीज़ को डिटेल में बताया जा रहा है कि ब्लॉकचेन कैसे काम करती है, एनएफटीज़ कैसे काम करती है। और जब Pi network on the floor आएगा, जब आप सभी के पास आएगा, जब ट्रेडिंग आप देख पाओगे, उस सिचुएशन में उसको आप कैसे यूटिलाइज करोगे और कैसे फ्यूचर में और अच्छे से उसके साथ अपनी इनकम करोगे। तो यहाँ पे कुछ इन्होंने फोटो प्रूफ्स भी शेयर किए हैं जो कि आप सभी देख सकते हो, जो ये सूडान का है। गाइस चलते हैं अपने नेक्स्ट अपडेट की तरफ। यहाँ पे पाई चैन मॉल की तरफ से ये अपडेट आ चुका है, वेरीफाइड अकाउंट है। यहाँ पे बताया जा रहा है जो आप सभी का अभी विड्रॉल है वो टेम्पररी सस्पेंड हो चुका है, वो भी पाई चैन मॉल पे। और इसके बारे में बोला गया है the team will calibrate the data and prepare for another update. तो यहाँ पे जो कोर टीम है और जो पाई की एज अ मॉल टीम है उस चीज़ को लेके प्रॉपर काम कर रही है और आप सभी को बहुत जल्द वहाँ पे वापस इसका देखने को मिलेगा आप सभी का प्रॉपर विड्रॉल, ठीक है। तो यहाँ पे थोड़ी सी प्रॉब्लम आप सभी को देखने को मिल रही है, तो आप ये मत सोचना कि मेरा अकाउंट में कोई प्रॉब्लम आ गई है या ये हो गया है वो हो गया, नहीं, ये ऑफिशियल प्रॉब्लम है, सभी को ये प्रॉब्लम देखने को मिल रही है। जो हमारा नेक्स्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट अपडेट है, अभी के टाइम में pi network जो है पूरे वर्ल्ड की लार्जेस्ट क्रिप्टो करेंसी के अंदर कौन से नंबर पे अभी आप वो देखो। यहाँ पे अभी आप सभी देख सकते हो बहुत जो टॉप की एज अ डिजिटल करेंसीज है उसके बीच में उठता हुआ दिखाई दिया है, वो भी pi network. और यहाँ पे बताया जा रहा है वो इसलिए क्योंकि pi network के जो यूज़र्स हैं बहुत ज़्यादा अभी के टाइम में हो चुके हैं और इसके जो यूज़र्स हैं सोशल मीडिया पे जो कम्युनिटी है बहुत अच्छे से इनका प्रमोशन भी करती है। और उसके साथ साथ बात की जाए इसके जो नंबर ऑफ कंट्रीज़ हैं वो 200 से ज़्यादा कंट्रीज़ के अंदर है और इसकी जो ट्रांजैक्शंस हैं वो भी हमें देखने को मिलता है, मतलब बार्टर सिस्टम देखने को मिलता है। पहले नंबर पे है कॉइन बेस जिसका 103 मिलियन का यूज़र बेस है। दूसरे नंबर पे है बाइनेंस जिसके अंदर 90 मिलियन से ज़्यादा इसके यूज़र्स हैं और ये पूरे वर्ल्ड में बहुत ज़्यादा पॉपुलर है, जैसा कि आप सभी जानते हो ये इंटरनेशनल लेवल पे काम करता है। और उसके साथ साथ हम चले तीसरे नंबर पे जो कि क्रिप्टो डॉट कॉम करके है जिसमें 50 मिलियन से ज़्यादा एज अ यूज़र्स हैं। और जो फोर्थ नंबर पे आप सभी का जो फेवरेट है pi network आ चुका है जो कि 35 मिलियन यहाँ पे अभी दिखा रहा है, जो कि अपडेट होके 40 मिलियन इसने हिट कर दिया है, जो कि करंट इसके एक्टिव यूजर्स हैं जो डेली बेसिस पे ट्रेडिंग करते हैं या डेली बेसिस पे बार्टर सिस्टम को या ऐप को यूज़ करते हैं माइनिंग करने के लिए, ठीक है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो किस तरीके से pi network बहुत तेज़ी से आगे जा रहा है। और फिफ्थ नंबर पे है लूनो करके, ठीक है। तो ये आपने यहाँ पे देखा किस तरीके से पूरे वर्ल्ड की रैंकिंग के अंदर भी अब धीरे धीरे ये बाइनेंस को भी बीट करेगा, बिटकॉइन को भी धीरे धीरे करके ये बीट करने वाला है। गाइज अब हम बात करने जा रहे हैं इंपॉर्टेंट पांच ट्रुथ के बारे में जो आप सभी को जानना बहुत ज़रूरी है pi network के बारे में। जो सबसे इंपॉर्टेंट जो पहला है पाई नोटा टोकन। आप सभी को पता होना चाहिए जो pi network है वो टोकन नहीं है, बेसिकली कॉइन है। और उसके साथ साथ जो सेकंड मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ है, no trading of Pi coin on C E X yet. अभी के टाइम में pi network की कोई भी ट्रेडिंग को स्टार्ट नहीं किया गया किसी भी प्लेटफॉर्म के ऊपर, और जहां पर भी पाई की आप ट्रेडिंग देखते हो वो रियल नहीं है, आप सभी को पता होना चाहिए। इस चीज़ को कवर करते हुए ऐसा बीएसई न्यूज़ ने बताया है।
और जो थर्ड इंपॉर्टेंट चीज़ है, Pi coin can only be acquired through mining. जो पाई के कॉइन्स हैं वो एकदम आप सभी को माइनिंग के थ्रू ही देखने को मिलेंगे। मतलब जिस तरीके से आप डेली बेसिस पे माइनिंग करोगे तो आपके मंथली जितने भी माइनिंग करोगे, जितने रिवॉर्ड्स होंगे, टोटल कैलकुलेट करके आपके माइनिंग कॉइन्स बनेंगे, ठीक है। कोई फ्रॉड तरीके से आपको दे रहा है या कोई भी कोई भी एक्टिविटीज़ कर रहा है तो उनसे आपको दूर रहना है, क्योंकि उस सिचुएशन में स्कैम या फ्रॉड आप सभी को यहाँ पे देखने को मिल सकता है। एंड जो फोर्थ चीज़ है, developers can build on the Pi blockchain. जो डेवलपर्स हैं बेसिकली वो बना रहे हैं पाई की ब्लॉकचेन को, और इस चीज़ को लेके स्टैनफोर्ड जो यूनिवर्सिटी है जो कि यूएसए में है, वहाँ के स्टूडेंट्स इस चीज़ पे काम कर रहे हैं और pi network की जो ब्लॉकचेन है बहुत ही तेज़ी से इंक्रीज़ की जा रही है। उसके बहुत सारे अलग अलग आप सभी को फैक्टर्स और बहुत सारी चीज़ें डिसेंट्रलाइज एप्लीकेशंस के थ्रू देखने को मिलती है। अब हम बात करते हैं last most important, Pi mining is cost free. जैसा कि आप सभी को पता है अभी तक जो पाई के जितने भी कॉइन्स हैं, जितने भी माइनिंग है, बेसिकली प्रॉपर फ्री है, चाहे वो आईओएस यूज़र हो चाहे एंड्रॉयड यूज़र हो, सभी के लिए ये चीज़ फ्री की गई है। अब हम बात करने जा रहे हैं लास्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट अपडेट की तरफ, जिसमें हम बात करने वाले हैं केवाईसी को लेके और एज अ मैनेट लॉन्चिंग को लेके और उसके प्राइस को लेके। दोस्तों सबसे पहले अभी के टाइम में हम बात करें इसकी केवाईसी को लेके, तो जैसा आप सभी को स्टार्टिंग में पता चल चुका होगा, एज अ कोर टीम ने, डेवलपर टीम ने बहुत सारी चीज़ों को एआई टेक्नोलॉजी के थ्रू, ह्यूमन वेरिफिकेशन के थ्रू स्टार्ट कर दिया है और बहुत सारे लोगों को बहुत fast as a KYC verification देखने को मिल रहा है। अब बात करते हैं प्राइस के बारे में, तो एक पाई का प्राइस आप सभी को पता चल चुका होगा कि अभी के टाइम में 40 से 50 डॉलर के आसपास देखने को मिल रहा है, जो कि मिनिमम डॉलर के प्राइस होंगे। और इस चीज़ को लेके एज अ बहुत सारी कंट्रीज़ के अंदर, कोरिया के अंदर 195 एज अ स्टोर्स के अंदर पेमेंट्स को स्टार्ट कर दिया गया है और उसके साथ जो पाई का प्राइस है डिमांड्स एंड सप्लाई पे डिपेंड करता है। अब हम बात करें MAINNET लॉन्चिंग के बारे में, तो MAINNET जो लॉन्चिंग है वो आप सभी को 14 मार्च को देखने को मिलेगी 2023 के अंदर, क्योंकि 9 जनवरी से 28 फरवरी तक प्रॉपर हैकथॉन चलने वाला है, जिसके अंदर अलग अलग तरीके से केवाईसी को भी कंप्लीट करने का प्रोग्रेस किया जा रहा है और उसके साथ बहुत सारी न्यू न्यू एप्लीकेशंस बनाई जा रही है एनएफटीज़ को लेके, ब्लॉकचेन्स को लेके और भी बहुत सारी चीज़ें हैं। सो दोस्तों आज की वीडियो के अंदर यही था, आई होप आपको समझ में आया होगा। दोस्तों अभी तक बने हुए हो तो प्लीज़ गाइस एक लाइक ज़रूर कर देना, चैनल पे नए हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑल पे ज़रूर प्रेस कर देना। दोस्तों आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।